नमस्कार, बहुत स्वागत है आप सबका। देख रहे हैं आप अपना खास कार्यक्रम आयुष्मान भव। मैं हूं आपके साथ आपका AstroFriend Santosh Santoshi। बात कर रहे हैं आज पैदा हुए लोगों के लिए कि पूरा आपका साल कैसा बीतेगा, शिक्षा से लेकर व्यापार तक सब कुछ आप किस तरह से पाने वाले हैं, ये पूरी जानकारी आपको इस कार्यक्रम में मिलती है। सबसे पहले तो आप 1 JANUARY को पैदा हुए हैं तो आप बहुत ही स्पेशल हैं। पूरा देश, पूरा विश्व आंग्ल कैलेंडर के अनुसार नववर्ष 1 JANUARY को ही सेलिब्रेट करता है, तो उसके हिसाब से आप सबको नववर्ष की भी शुभकामनाएं। आज अगर आपकी शादी की सालगिरह है तो भी आप बहुत स्पेशल हो जाते हैं, बहुत ख़ास हो जाते हैं, क्योंकि आज का दिन आपके साथ पूरा विश्व मनाता है। तो हमारी तरफ से बहुत सारी शुभकामनाएँ आप सबके लिए इस नए विशेष उपलब्धि वाले वर्ष में जब आप 1 JANUARY 2021 मना रहे हैं। सबसे पहले शुरुआत करते हैं 1 JANUARY को पैदा हुए लोगों के लिए, बताते हैं कि आपके लिए पूरे वर्ष में शिक्षा का स्तर कैसा रहेगा। अगर आप 1 JANUARY को पैदा हुए हैं तो पूरा साल आप पढ़ाई में बहुत अच्छी तरह से रमेंगे, बहुत अच्छी तरह से मन लगाएंगे, बहुत अच्छी तरह से अपने आप को झोंकेंगे। शिक्षा का स्तर आपका बहुत अच्छा होगा, शिक्षा में किसी तरह की दिक्कत नहीं आएगी, लेकिन व्यापार में कुछ समस्याएं आ सकती हैं। अच्छा, शिक्षा में ख़ास तौर पर जब आप बात करें, अ, बोर्ड के एग्ज़ाम की या कॉम्पिटिटिव एग्ज़ाम की, तो उसमें कुछ दिक्कत उठापटक हो सकती है। बाकी चीज़ों में कहीं से कोई समस्या नहीं आएगी, कहीं कोई कंप्रोमाइज़ नहीं करना पड़ेगा। एक अलग तरह से शुरुआत से लेके अंत तक आप आगे बढ़ते जाएंगे। अगर आप 1 JANUARY को पैदा हुए हैं और आप बिजनेस करते हैं, व्यापार करते हैं, तो निस्संदेह आपके लिए बिजनेस का मामला थोड़ा सा टफ जाएगा। व्यापार में कुछ उठापटक का सामना करना पड़ेगा। हो सकता है कि आप दिसंबर, JANUARY, फरवरी में ज़्यादा रिस्क ना ले सकें, लेकिन मार्च के बाद कुछ स्थितियां आपके लिए कष्टदायक रहेंगी। व्यापार में रिस्क लेना भारी पड़ेगा। पार्टनरशिप आपकी टूट जाएगी। अप्रैल मई कुछ दिक्कत कर सकता है जब आप कहीं से लोन आदि के लिए अप्लाई करेंगे और लोन नहीं मिल पाएगा। जून जुलाई ठीक है, अगस्त सितंबर बेहतरीन, अक्टूबर में कुछ समस्या पार्टनरशिप की फिर पैदा होगी। प्राइवेट सेक्टर, 1 JANUARY को पैदा हुए हैं, प्राइवेट जॉब करते हैं, तो आपके लिए मार्च और जून ये 2 महीना टफ जाएगा। मार्च और जून में आपको मुसीबतों का सामना करना पड़ सकता है। मार्च जून अगर थोड़ा बहुत भी आप संभाल लेंगे तो संभल भी सकता है, बशर्ते बॉस के साथ विवाद ना होने पाए। अगस्त, नवंबर, दिसंबर नई नौकरी के लिए किया हुआ प्रयास आपका सफल होगा। आपके लिए बड़ी समस्याओं से बाहर निकलने का अच्छा मौका होगा। उसमें आपको बहुत फोकस करना होगा, शांत रहना होगा, ध्यान देना होगा। सरकारी क्षेत्र में जॉब करते हैं तो प्रमोशन के चांसेज मार्च, जून, अगस्त, अक्टूबर, नवंबर।
इसके पहले आगे पीछे न प्रमोशन है न ट्रांसफ़र है, उस पर ध्यान दीजिएगा। सरकारी क्षेत्र के बाद दाम्पत्य जीवन, 1 JANUARY को पैदा हुए लोगों के लिए मैरिड लाइफ की स्थिति बहुत बम बम है, बहुत सकारात्मक है, बहुत शुभ है। कहीं से कोई रुकावट नहीं है, कोई दिक्कत नहीं, कोई परेशानी नहीं है। दाम्पत्य जीवन में संतान संबंधी चिंता जून, अगस्त, नवंबर में एकदम से दूर हो रही है। लव लाइफ, 1 JANUARY को पैदा हुए लोगों के लिए लव लाइफ में बहुत टफ सिचुएशन रहेगा। कुछ उठापटक तो इस प्रकार की होगी जिसकी वजह से आपको, अ, डिप्रेशन में जाना पड़ सकता है। तो थोड़ा अपने आप को मोटिवेट करके रखिएगा, ध्यान दीजिएगा कहीं ऐसी दिक्कत ज़्यादा ना बढ़ जाए आपके साथ, इलाज कराना पड़ जाए। स्वास्थ्य के मामले में देखा जाए तो 1 JANUARY को पैदा हुए लोगों के लिए हेल्थ वाइज किसी तरह की समस्या नहीं आएगी। स्वास्थ्य के मामले में कोई समस्या दूर दूर तक नहीं है, बेहतरीन हेल्थ आपका रहेगा। हाँ, हड्डी की दिक्कत और बैक की प्रॉब्लम थोड़ी बहुत होगी और मार्च, अगस्त, नवंबर में रोड एक्सीडेंट आदि की भी संभावना बन सकती है, तो इस पर भी आपको ध्यान देना होगा। तो अब उपाय क्या करें? 1 JANUARY को पैदा हुए लोगों के लिए उपाय के तौर पर किसी ज़रूरतमंद को आप कुछ धन का दान कर दीजिएगा। क्या नहीं करना है आपको, बड़बोलापन नहीं दिखाना है पूरे साल, ये भी ध्यान दीजिएगा। एक नया सेगमेंट है आज से कि पूरे साल क्या ध्यान देना है विशेष, बड़बोलापन ना दिखाइएगा, नॉनवेज मत खाइएगा और 2 पीपल के पौधे कहीं लगा दीजिएगा अपने हाथों से, इतना ख्याल रखिए। बहुत बहुत शुक्रिया आपके इस प्यार के लिए। फिलहाल हमें अनुमति दीजिएगा, खूब खुश रहें, प्रसन्न रहें। और हाँ, जिसकी आज शादी की सालगिरह है उनके लिए 2 बरगद के पौधे किसी शिवालय में जाकर अपने हाथों से लगाना आपके लिए बहुत शुभ होगा। बस इतना ध्यान दे दीजिएगा, सब कुछ बाकी आपके हाथ में है। आ, हो सके तो 2 कन्याओं की शादी में भी मदद करना आपके लिए बहुत पावन पुनीत काम रहेगा। Thank you, बहुत बहुत शुक्रिया, नमस्कार। एक बार फिर से नए साल का बहुत बहुत सारी शुभकामनाएँ, मंगल कामनाएँ। और हाँ, एक चीज़ और बता दें हम, 3 और 4 JANUARY को चंडीगढ़ में मिल सकते हैं और इसके बाद 11 JANUARY से लगातार गोरखपुर, पटना, रांची, कलकत्ता और लखनऊ में रहेंगे। मुंबई वाले आप लोग भी अपॉइंटमेंट शुरू कर दीजिए। Thank you, नमस्कार, बहुत बहुत शुक्रिया।